नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को अमावस्या तिथि किस दिन है, अमावस्या के दिन क्या करें, क्या उपाय करें, ये सब कुछ अपने वीडियो में बताऊंगी। इसलिए आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें और ध्यान से सुनें। साल 2022 की आखिरी अमावस्या शुक्रवार को पड़ रही है। ऐसे में इस दिन पवित्र नदी में स्नान और तर्पण के साथ साथ भक्तों को माँ लक्ष्मी का भी विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी की विशेष पूजा के लिए समर्पित है। मान्यता है कि इनकी आराधना करने से धन से जुड़ी समस्याएं दूर हो जाती हैं और व्यक्ति के जीवन में खुशहाली आती है। इस दिन वृद्धि योग का निर्माण हो रहा है। माना जाता है कि इस योग में किए गए कार्यों में हमेशा वृद्धि होती है, साथ ही जीवन में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं। इस दिन वृद्धि योग का निर्माण 23 दिसंबर 2022 दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर होगा, जिसका समापन 24 दिसंबर 2022 सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा। हिंदू पंचांग के मुताबिक पौष अमावस्या तिथि की शुरुआत 22 दिसंबर 2022 को शाम सात बजकर तेरह मिनट पर हो रही है। वहीं अमावस्या तिथि का समापन 23 दिसंबर 2022 को दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट पर। उदया तिथि की मान्यता के अनुसार पौष अमावस्या 23 दिसंबर शुक्रवार को मनाई जाएगी। इसे लघु पितृपक्ष के रूप में भी जाना जाता है। अमावस्या के दिन व्रत और पूजा करने के बहुत लाभ होते हैं। इस दिन पितृदोष की शांति कराने से तरक्की में आने वाली कठिनाइयां दूर हो जाती हैं। पौष अमावस्या व्रत पूजा करने से पितृदोष दूर हो जाता है और संतान की उत्पत्ति में आने वाली कठिनाइयां खत्म हो जाती हैं। चंद्रकला के आधार पर पंद्रह पंद्रह के दो पक्षों में भी विभाजित किया गया है, जो शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष हैं। कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन पूर्णिमा होती है और कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन अमावस्या होती है। अरेमा देवता जो कि अमावस्या के देवता हैं, उन्हें पितरों का प्रमुख माना जाता है, इसलिए इस दिन अमावस्या के दिन भी इस देवता की पूजा की जाती है। अमावस्या के दिन भूत, प्रेत, पिशाच, जीव जंतु तथा दैत्य दानव ज्यादा सक्रिय हो जाते हैं, इसलिए ऐसे दिन की प्रकृति को जानकर विशेष सावधानी रखी जाती है। इसलिए इस दिन उपवास रखे जाते हैं ताकि उन्हें ऐसी कोई परेशानी न आए। पौष अमावस्या के दिन सिर्फ पितृ ही नहीं बल्कि सूर्य, अग्नि, वायु, ब्रह्मा, इंद्र, ऋषि, ब्राह्मण, पशु पक्षी भी साधना करने से तृप्त हो जाते हैं। पौष मास में होने वाले मौसम परिवर्तन के आधार पर कितनी बारिश हो सकती है, इसका अनुमान भी लगाया जाता है। पौष अमावस्या के दिन कुछ मंदिरों में महापूजन किया जाता है। पौष अमावस्या के दिन स्नान करके तांबे के पात्र में शुद्ध जल लिया जाता है और सूर्यदेव को जल का अर्घ दिया जाता है। जल चढ़ाने के बाद लाल पुष्प या लाल चंदन भी डाला जाता है। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद पितरों को तर्पण किया जाता है। पौष अमावस्या के दिन दोपहर के समय पितरों के नाम से तिल और जल का पूजन किया जाता है।
पीपल की पूजा की जाती है और परिक्रमा भी की जाती है। इस दिन जरूरतमंदों तथा गरीबों को भोजन एवं धन का दान दिया जाता है। इस दिन गाय को रोटी खिलाई जाती है। हनुमान चालीसा कथा, सुंदरकांड का पाठ किया जाता है। paush amvasya के दिन शिव पार्वती एवं तुलसी जी की पूजा भी की जाती है। paush amvasya के दिन पितृदोष से मुक्ति के लिए उज्जैन, नासिक, त्र्यंबकेश्वर, हरिद्वार, प्रयागराज जैसी जगहों पर पूजन करवाया जाता है। जो व्यक्ति इन जगहों पर नहीं जा सकते वह अपने स्थान पर ही पंडित जी से पूजन संपन्न करवा सकते हैं। पितृदोष से मुक्ति के लिए paush amvasya के दिन रुद्राभिषेक भी किया जाता है। paush amvasya के दिन मनोकामना पूर्ण करने के लिए तुलसी के पौधे के पास दीपक जलाकर परिक्रमा की जाती है। सूर्यास्त के बाद हनुमान जी के मंदिर में सरसों के तेल से दीपक जलाकर हनुमान चालीसा का पाठ किया जाता है। paush amvasya के दिन शिवलिंग के पास दीपक जलाए जाते हैं और ओम नमः शिवाय का 108 बार जप करते हुए सुख और सौभाग्य की प्राप्ति के लिए प्रार्थना की जाती है। बोलो हर हर महादेव। अगर आपको मेरी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।